साथियों, ये सदी डिजिटल रिवॉल्यूशन और न्यू एज इनोवेशन की सदी है और इस सदी को एशिया की सदी भी कहा जाता है और इसलिए ये समय की मांग है कि भविष्य की टेक्नोलॉजी एशिया की लैब से निकले, भविष्य के एंटरप्रेन्योर्स हमारे यहां से तैयार हों। इसके लिए एशिया के उन देशों को आगे आकर जिम्मेदारी लेनी होगी जो एक साथ मिलकर काम कर सकते हैं, एक दूसरे के लिए काम कर सकते हैं, जिनके पास संसाधन भी हो और सहयोग की भावना भी हो। इसलिए ये जिम्मेदारी स्वाभाविक रूप से हम सब BIMSTEC देशों के पास ही आती है। हमारे सदियों पुराने रिश्तों, हमारी संस्कृति, सभ्यता और संबंधों की साझी विरासत ने हम सबको आपस में जोड़ करके रखा है। हम अपने विचारों को साझा करते हैं, इसलिए हम अपने आइडियाज भी और ज्यादा साझा कर सकते हैं। हम एक दूसरे के सुख दुख साझा करते हैं, इसलिए हमारी सफलता भी साझी होगी। इसके साथ ही हम एक साथ दुनिया की वन फिफ्थ पॉपुलेशन के लिए काम कर रहे हैं। हमारे पास कलेक्टिवली 3.8 ट्रिलियन डॉलर जीडीपी की ताकत भी है। हमारे युवाओं में जो ऊर्जा है, अपना भविष्य खुद लिखने की जो अधीरता है, मैं इसमें पूरी दुनिया के लिए नई संभावनाएं देखता हूं। साथियों, इसलिए मैंने 2018 में BIMSTEC Summit में कहा था कि हम सभी देश टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के क्षेत्र में एक साथ आएंगे। मैंने BIMSTEC स्टार्टअप कॉन्क्लेव की भी बात की थी। इसी संकल्प को पूरा करने के लिए आज हम सभी देश Startup India International कॉन्क्लेव के इस प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा हुए हैं। सभी BIMSTEC देश आपसी कनेक्टिविटी, बढ़ाने और व्यापारिक रिश्तों को गति देने के लिए पहले से ही लगातार काम कर रहे हैं। 2018 में BIMSTEC मिनिस्टर्स ने डिजिटल कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए इंडिया मोबाइल कांग्रेस में हिस्सा लिया था। इसी तरह हम रक्षा के क्षेत्र में, आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में, स्पेस के क्षेत्र में, पर्यावरण के क्षेत्र में और कृषि व्यापार के क्षेत्र में भी मिलकर काम कर रहे हैं। हमारे ये सभी क्षेत्र जितने मजबूत होंगे, जितने आधुनिक बनेंगे, उतना ही फायदा हमारे स्टार्टअप्स को होगा। ये एक वैल्यू क्रिएशन साइकिल है, यानी हम इंफ्रास्ट्रक्चर, एग्रीकल्चर और बिजनेस जैसे क्षेत्रों में अपने संबंधों को मजबूत कर रहे हैं। इससे हमारे स्टार्टअप के लिए नए अवसर पैदा हो रहे हैं और जितना हमारे स्टार्टअप्स मजबूत होंगे, हमारे सभी सेक्टर्स में विकास उतनी ही रफ्तार पकड़ेगा।